हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होगे तो आज मैं आप लोगों को बंदरों के बारे में कुछ रोचक जानकारियां दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं बंदरों की सबसे अधिक प्रजातियां ब्राजील में पाई जाती हैं और पूरी दुनिया में लगभग 260 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं क्या आपको पता है बंदर दिवस कब मनाया जाता है। 14 दिसंबर को इश्वर बंदर दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुवात सन 2000 में मजाक के रूप में की गई थी। बंदरों को दो भागों में बाटा गया है जो अफरीका और एशिया में रहते हैं। दुनिया का सबसे छोटे आकारवाला बंदर इतना छोटा है कि इनसान की हतेली पर भी बैठा सकते हैं। और इस बंदर की लंबाई सिर्फ 4 इंच और वजन 100 गराम से लेके 1.500 गराम तक है। आपको जानकर हैरानी हो सकती है कि बंदरों का IQ लेवल 154 होता है। यह गिंती भी कर सकते हैं। अधिक्तर बंदरों की प्रजातियां पेड़ों पर निवास करती लेकिन कई प्रजातियां जमिन पर रहने वाली भी होती हैं। जैसे बबून आप ये जानकर हैरान हो सकते हैं कि मरे हुए बंदरों के कच्चे और पके दिमाग को चीन और मलेशिया में बड़े चाव से खाया जाता है। इंसान और बंदरों का डियन ने लगभग 98% आपस में मिलता जुलता है। बंदरों में इंसानों की तरह भावनाय होती हैं। वे एक दूसरे के प्रती प्रेम भाव प्रदर्शित करते हैं और डरते भी हैं यहां तक की नफरत भी करते हैं। बंदरों को अगर आप सही प्रकार से ट्रेनिंग दे तो वे अपने आपको शीशे में पहचान सकते हैं। एक मादा बंदर अपने बच्चे को 134 से लेकर 237 दिनों तक अपने पेट में रखती है। बंदरों को एक बहुत ही बुद्धिमान जीव माना जाता है। सबसे तेज आवाज निकानने वाला बंदर हावलर मंकीज है। इसकी तेज आवाज जंगल में लगभग 3 किलोमेटर दूर और खुले अस्थान में लगभग 5 किलोमेटर दूर तक जा सकती है। क्या आप जानते हैं कि इस पेस में भीजा गया पहले बंदर का नाम अलबर्ड था जिसने 11 जून 1989 को अमेरिका दौरा लॉंच किये गए V2 रॉकेट से उडान भरी थी। वह उडान के दौरान डम घुटने की वज़े से मर गया था। जापान में एक ऐसा रिस्टोरेंट है जहां इंसानों के साथ बंदरों को वेटर का काम करते हुए देखा जा सकता है। बंदर कई बीमारियों के प्रति समवेदन शील होते हैं लेकिन बंदरों को कभी सर्दी नहीं होती है। सबसे लंबी पूछ वाली बंदर का नाम है प्राइमेट मादा मकडी बंदर इसका शरीर दो फिट लंबा होता है। आस्ट्रेलिया और अंटार्किटिका को छोड़कर धरती पर लगभग सभी जगें बंदर पाये जाते हैं। तो मैंने आपको बंदर के बारे में कुछ रोचक जानकारियां दी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद।